Hello friends, welcome back to our channel. This is our part six of Himachal culture, जिसमें हम हिमाचल के Fairs के एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। हमारे पार्ट फाइव में भी हमने एमसीक्यूज डिस्कस किए, तो ये हमारा सेकंड पार्ट है एमसीक्यूज का। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमारा पहला जो क्वेश्चन है आज का, which of the following fair is a Gaddi fair? और आपके ऑप्शन है Ashapuri fair, Bharmour Jatra, Hundan fair and Beesh fair. आपको बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो गद्दी समुदाय का मेला है। आइए ऑप्शन डिस्कस कर लेते हैं। आशापुरी जो फेयर है आपका वो पालमपुर में लगता है, भरमौर जात्रा जो है आपके भरमौर की है, हुंडन जो फेयर है वो आपका चंबा का है और जो बीश फेयर है वो बैसाखी के दिन लगता है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। तो इन चारों में से जो आपका बीश फेयर है वो ऑप्शन तो नहीं हमें लगता है कि इसका आंसर राइट होगा। इसका एग्जैक्ट और आशापुरी फेयर भी है वो पालमपुर का है, तो इसीलिए भी इस ऑप्शन को बहुत कम पॉसिबिलिटी है इसके सही होने की। तब हमारे पास ऑप्शन बचते हैं भरमौर जात्रा और हुंडन फेयर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है भरमौर जात्रा। भरमौर जात्रा काफ़ी इंपॉर्टेंट फेयर है चंबू चंबा का, जिसमें गद्दी समुदाय के लोग पार्टिसिपेट करते हैं। ये छः दिवसीय जो आपका मेला है भरमौर डिस्ट्रिक्ट चंबा में लगता है अगस्त के महीने में। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, which of the following fair is related to Devta Banar and Devta Dashmauli. आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो मेला है वो इन दो देवताओं को समर्पित है। हमारे ऑप्शन है Dhadi Ghunsa fair, Hatkoti fair, Dyothidhar fair और घुंड फेयर। जो उसका राइट जो आंसर है वो है option one, that is Dhadi Ghunsa fair. मैं आपको बता दूं यह मेला शिमला जिले के रोहडू के पुजारली गांव में लगता है, जो देवता बनार और देवता दशमौली को समर्पित है। हर साल इस मेले का जो आयोजन है वो किया जाता है और बड़े धूमधाम से इस मेले को मनाया जाता है। हाटकोटी फेयर माता दुर्गा हाटेश्वरी को समर्पित है, वो भी डिस्ट्रिक्ट शिमला में लगता है। द्योठीधार फेयर जो है आपका वो ठियोग में लगता है और घुंड फेयर भी ठियोग में लगता है डिस्ट्रिक्ट शिमला में। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the international Renuka fair is celebrated after dash of Diwali. कि जो आपका अंतर्राष्ट्रीय रेणुका फेयर है वो दिवाली के कितने समय बाद जो है मनाया जाता है। आपके ऑप्शन है five days, seven days, ten days और वन मंथ। तो उसका राइट आंसर जो है वो टेन डेज है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो याद रखें, the international Renuka fair is celebrated after the ten days of Diwali festival.
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा फोर्थ क्वेश्चन है what is the status of Sujanpur Holi fair आपको बताना है सुजानपुर होली मेले का ये किस स्तर का जो है ये मेला है। आपके ऑप्शन है district level fair, state level fair, national level fair and international level fair. तो आपका राइट जो आंसर है वो है नेशनल लेवल फेयर। और मैं बता दूं, this fair was started by Raja Sansarchand of district Kangra और जो आपकी त्रिगर्त रियासत के राजा थे संसारचंद, उन्होंने ये मेला शुरू किया था। ये माना जाता है वो सुजानपुर में जो है अपनी रानियों के साथ होली खेलते थे और तब से ये परंपरा चली आई है सुजानपुर की होली मेले की। तो हर साल बड़े धूमधाम से ये राष्ट्रीय स्तर का मेला जो सुजानपुर में होली के उपलक्ष्य में आयोजित किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following jatra of Kullu is also known as Rairi Jash. आपको बताना है कि कुल्लू की कौन सी यात्रा है जिसे रायरी जाश भी कहा जाता है। हमारे ऑप्शंस हैं फूल यात्रा, पीपल यात्रा, साहो यात्रा और नन ऑफ these. तो नन ऑफ these का जिसका ऑप्शन है ये नहीं है। अब हमारे जो हमारा राइट आंसर है वो है पीपल यात्रा। मैं आपको बता दूं पीपल यात्रा को बस वसंत उत्सव के रूप में भी जिला कुल्लू में मनाया जाता है। आपकी फूल यात्रा जो है यह डिस्ट्रिक्ट चंबा की है और साहू यात्रा भी है डिस्ट्रिक्ट चंबा की। तो ये ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गए हैं। तो हमारा राइट आंसर जो है पीपल यात्रा, जो वसंत उत्सव के रूप में भी सेलिब्रेट किया जाता है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में मार्च और अप्रैल के महीने में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following fair is celebrated on the birthday of Lord Padma Sambhav. कि आपको बताना है भगवान पद्म संभव के जन्मदिन के उपलक्ष्य में कौन सा मेला लगता है। हमारा ऑप्शन है Cheshu fair, Sisur fair, Bisowa fair and Sajo fair. जैसे कि दोस्तों आपने अगर हमारी पुरानी वीडियो देखी हो तो उसमें हमने फेयर्स के बारे में बताया था। उसमें आपको बताया था बैसाखी का जो त्यौहार है बड़ी धूमधाम से हिमाचल में मनाया जाता है और उस दिन अलग अलग स्थानों पे अलग अलग नाम से मेले भी लगते हैं। तो बिसोवा जो फेयर है आपका बैसाखी से रिलेटेड फेयर है, तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन जो है एलिमिनेट हो जाता है। अब हमारा जो राइट आंसर है वो है चेशु फेयर, जो डिस्ट्रिक्ट मंडी के रिवालसर में हर साल भगवान पद्म संभव के जन्मदिन के उपलक्ष्य में लगता है। भगवान पद्म संभव ने जो मेडिटेशन की थी रिवालसर पे, इसीलिए रिवालसर को उनसे एसोसिएट किया जाता है और हर साल यह मेला मनाया जाता है। बौद्ध धर्म का काफ़ी अनुयायी जो हैं इस मेले में पार्टिसिपेट करते हैं और ये एक स्टेट लेवल फेयर है।
Next question is which Deotsidh fair is celebrated in which district. आपको बताना है दियोटसिद्ध फेयर है किस जिले में लगता है। Options are Mandi, Kangra, Bilaspur and Hamirpur. And the right answer is district Hamirpur. Deotsidh जो है बाबा बालकनाथ के को समर्पित यह मेला है जो हर साल धूमधाम से बिलास सॉरी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। इनसे रिलेटेड एक और स्थान भी है शाहतलाई। शाहतलाई जो है वो आपका बिलासपुर ज़िले में आता है, बट जो इनका मंदिर है और जो दियोटसिद्ध फेयर है वो आपका डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में आता है। धौलगिरी जो माउंटेन है उस माउंटेन पे भगवान का मंदिर है जहाँ दियोटसिद्ध फेयर लगता है, तो ये डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following statement is true about Minjar fair. मैं बता दूं मिंजर फेयर एक इंटरनेशनल फेयर है डिस्ट्रिक्ट चंबा का, तो आपको बताना है कि नीचे दी गई स्टेटमेंट से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इस मिंजर फेयर के बारे में सही है। Options are floating of coconut and Minjar in the Ravi river by the people, offering of Minjar that is maize flower in Raghunath ji and Lakshmi Narayan temple by royal family, plantation of maize flower in Chogan ground and all of the above. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option two, that is offering of Minjar in Raghunath ji and Lakshmi Narayan temple by the royal family. जो राजघराना है उसके द्वारा मेले के समय मिंजर जो है मक्की का फूल और एक बोल सकते हैं kind of this is a kind of bouquet जो है वो समर्पित किया जाता है, चढ़ाया जाता है रघुनाथ जी और लक्ष्मी नारायण टेम्पल पे राजघराने द्वारा। तो ये इसका राइट आंसर है। हमारा अगला क्वेश्चन है on which day international Lavi fair held in Rampur every year. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा भी जा चुका है। आपको बताना है कि किस दिन जो है लवी इंटरनेशनल फेयर रामपुर का है हर साल आयोजित किया जाता है। हमारे ऑप्शंस हैं 11 to 14 November, 9 to 12 November, 20 to 23 November and 11 to 14 October. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option one, that is 11 to 14 November. आपको बता दें लवी एक इंटरनेशनल ट्रेड फेयर है जो राजा केहरी सिंह ने 1681 में शुरू किया था। राजा केहरी सिंह रामपुर बुशहर के राजा थे जिन्होंने ये व्यापार मेला शुरू किया था। तो हर साल 11 से 14 नवंबर के बीच बड़े धूमधाम से इस मेले का आयोजन किया जाता है और ये इकलौता इंटरनेशनल ट्रेड फेयर है हिमाचल का। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following fair is also known as झोटे का मेला। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा मेला है जिसे झोटे का मेला भी कहा जाता है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार इस क्वेश्चन को एग्जाम में पूछा जा चुका है और इसके ऑप्शंस हैं Nalwar fair, Arki fair, Banjar fair and Balak Rupi fair. तो इसका जो राइट आंसर है वो अर्की फेयर है। अर्की में हर साल बड़े धूमधाम से ये मेला आयोजित किया जाता है, जिसे झोटे का मेला कहा जाता है। मैं आपको बता दूं, झोटे का मेला इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि मेले के दौरान बुल फाइट का, जिसको बोलते हैं सांड की लड़ाई का खेल आयोजित किया जाता था। बट अब हाई कोर्ट के आदेशों के बाद इस झोटे की लड़ाई को बंद कर दिया गया है और अब उसमें मेले के दौरान ये खेल आयोजित नहीं किया जाता है, परंतु इसका नाम झोटे का मेला अब पड़ गया है, जो हर साल अर्की में आयोजित किया जाता है। तो दोस्तों ये थे हमारी आज की वीडियो। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। मिलेंगे बहुत जल्द अगले वीडियो के साथ। स्क्रीन में दिए गए नंबरों के द्वारा आप हमें कॉल करके Allied मेंस और एच एस प्री की टेस्ट सीरीज़ जो है मंगवा सकते हैं। Allied का मेंस का एग्ज़ाम आने वाला है अगले महीने अगस्त में, छः और सात तारीख को यह एग्ज़ाम आयोजित होना है। इसके साथ साथ हमारा स्पेशल इशू हिमाचल थर्टी डेज़ का भी मार्केट में उपलब्ध है। आपके सुझावों का हमें इंतज़ार रहेगा। जुड़े रहें Helios Coaching के साथ।